स्वागत है आपका मेने चैनल मशीन गूरू के मैं मनिस कुमार आज जो टॉपिक आप लोग को यह लेकर आज हो है वह है बेसिक आप सी एंसी मिलिंग मशीन में कॉंपार्स होते हैं क्या उसका फीचर होता है आज मैं आप लोग को यह बताने जा रहा हूं अपने इस वीडिय क्या आप लोग करें के लिए अदर वाउन होग तो फीफॉल का एक्रस्वाट ऐसमारिक में भूठ टूल चैनल जुसको को कोया है ये मशीन मीख उन्हें ष्लास कर रोर युइड एसा कि आप देख सकते हैं यह 3X की मशीन है इसमें X, Y, Z, total 3X है इस मशीन के अंदर यह इसका मशीन कंट्ूर यूइट है यह एक फोटे साइज की VMC मशीन है BMC machines अपने control पर चलती है इसका जो control है यह हास control है और भी control की मशीन आती है जासे खानुक control, head and hand control, numeric control, बहुत सारे control की मशीन आती है यह हास control की मशीन है इसका X-axis में इसका limit 400 है, Y-axis में इसका limit 300 है और Z-axis में इसका limit 200 है और इसमें जो आप different types of cuttings से load करते हैं इसमें रेक्टेंजर और किसी भी तरीके का workplace load किया जा सकते हैं और different types of profiles इसमें आप CNC प्रोग्राम के तुरू machining कर सकते हैं एक CNC में को प्रोग्राम करने के लिए तीन तरीके से प्रोग्राम किया जा सकता है manual programming के तुरू cycle programs के तुरू cam program के तुरू computer added manufacturing जिसमें आप किसी software के मदल से उसको program कर पाएंगे चाहे वो del cam हो, master cam हो, junior graphics हो, अपने इस channel के मैं आज के इस video के बाद manual programming के methods, offset training के methods, सभी बताऊंगा आज के लिए मैंने आपको अपने CNC मिलिंग का introduction बताया है कि CNC मिलिंग के अंदर क्या-क्या parts होता है आसा करता हूँ, यह video आपको अच्छा लगा है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसको subscribe करें, like करें और bell icon प्रेस करें, thank you